वज्रेश्वरी के निकट माता Pratyangira की sadhana होने जा रही है, जिसमें माता Pratyangira व विपरीत Pratyangira के जितने भी स्वरूप हैं उनका अनुष्ठान कराया जाएगा। इनकी आराधना से साधक शत्रु पर विजय प्राप्त कर लेता है। हर तरह की नकारात्मक ऊर्जा, रोग, जलन, विघ्न संतोषियों से आपकी रक्षा होती है। ये माता चारों दिशाओं से आपकी शत्रु व तंत्र बाधाओं से आपकी सुरक्षा करती हैं। इससे आपके सभी प्रकार के भय नष्ट हो जाते हैं। इसकी वजह से सभी तरह की आर्थिक अड़चनें दूर होकर धन की वृद्धि भी होनी शुरू हो जाती है। नौकरी, व्यापार, दुकान, धंधे में तरक्की के साथ जितने भी प्रकार के विवाद हैं, क्लेश हैं, पारिवारिक तनाव है, ये सब चीजें नष्ट होनी शुरू हो जाती हैं। इसमें भाग लेने के दो तरीके हैं। एक तो है शिविर में प्रत्यक्ष आकर भाग लेना, दूसरा ऑनलाइन भी भाग ले सकते हैं। अगर आप शामिल होना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से फॉर्म भरकर रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। मुंबई के निकट माता बगलामुखी का भव्य मंदिर का निर्माण होने जा रहा है। इसमें आपके सहयोग की आवश्यकता है। इसमें आप किसी भी तरीके से सहयोग कर सकते हैं और इनकम टैक्स की आयकर धारा एटीजे के अंतर्गत छूट का लाभ ले सकते हैं। अगर आप सहयोग करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, वहां से आप जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार, divyayogaashram की तरफ से आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम खास प्रयोग की चर्चा करेंगे और वो प्रयोग है अपनी हर तरह की इच्छाओं को पूरा करना। कहने का अर्थ है, जब इंसान गृहस्थ जीवन में रहता है, सांसारिक जीवन में रहता है, तो बहुत से सुख दुख का सामना उसे करना ही पड़ता है। ऐसे समय पर उसकी बहुत सी इच्छाएं होती हैं, बहुत सी मनोकामनाएं होती हैं जिसे वो पूरा करना चाहता है। जो मनोकामनाएं, इच्छाएं होती हैं वो धन का भी हो सकता है, किसी वस्तु को प्राप्त करने के लिए भी हो सकता है, किसी भी सुख को प्राप्त करने के लिए हो सकता है, किसी भी तरह की उसकी मनोकामना हो सकती है, जो कि एक संसारिक जीवन वाले व्यक्ति के लिए आम बात है। तो उसके लिए वो व्यक्ति प्रयत्न तो करता ही है, लेकिन साथ में कुछ प्रयोग भी करें। यानी कर्म तो हम करें ही, लेकिन साथ में आध्यात्मिक कर्म भी करें, तो दोनों कर्म मिलकर हमें सफलता के मार्ग पर आगे ले जाते हैं। तो आपकी किसी भी तरह की इच्छा हो, और जो इच्छा मानी जाती है, शादी ब्याह से रिलेटेड हो, बच्चों से रिलेटेड हो, संतान से रिलेटेड हो, विवाह से संबंधित हो, पति पत्नी के बीच में किसी भी तरह का अनबन आ गई हो, कुछ दरारें आ गई हों, तो उनके लिए उस तरह के प्रयोग किए जाते हैं। कोई मनपसंद साथी की चाहत हो तो इस तरह के प्रयोग किए जाते हैं। और शादी नहीं हो रही है, shadi me adachan आ रही है, ऐसी बहुत सी चीजें होती हैं।
कोई भी काम की शुरुआत तो आप कर देते हैं लेकिन काम हो नहीं पा रहा है, काम बीच में अटक जाता है, ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं। तो ऐसे में खास प्रकार के उपाय होते हैं, वो हर व्यक्ति को करना चाहिए। और वो जो उपाय होता है वो होता है हल्दी का उपाय। हल्दी का उपाय उसमें क्या होता है, एक टुकड़े वाला जो हल्दी होता है उसको ले लेते हैं और अपने सामने रखते हैं, घी का दीपक जलाते हैं, सामने बैठते हैं, ब्लू और ब्लैक कपड़े नहीं पहनते हैं। और उसके बाद आज्ञा चक्र पर ध्यान देकर, यानी दोनों आंखों के बीच में इस तरीके से आप पिंच करें और पिंच करने के बाद खास तरह की मुद्रा लगाएं। ये देखिए, ये मुद्रा ऐसी है, इसको एनर्जी आवाहन मुद्रा कहते हैं। ये देख लीजिए, ये मुद्रा लगाएं। ये मुद्रा लगाने के बाद हार्ट चक्र पर इस तरीके से हाथ जोड़ें या मणिपुर चक्र पर आप इसको जोड़ें। और ये करने के बाद आगे चक्र पर ध्यान देते हुए दस बार आप प्राणायाम करें। दस बार प्राणायाम यानी जितनी देर तो हो सके रोके रखना है, फिर धीरे से छोड़ना है। फिर उसके बाद दोबारा जोर से खींचें, जितनी देर तक हो सके रोक के रखें, फिर धीरे से छोड़ें। इस तरीके से दस बार आपको प्राणायाम करना है ये मुद्रा लगा के। यानी प्राणायाम करने के बाद खास प्रकार का मंत्र ओम गम ग्लौम वौसठ, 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 ओम गम ग्लौम वौसठ। मैं इस मंत्र को फिर से रिपीट कर रहा हूँ। ओम गम ग्लौम वौसठ, ओम गम ग्लौम वौसठ, ओम गम ग्लौम वौसठ। इस मंत्र को पांचवी japp करें, यानी धीमी आवाज में japp करें, आपकी आवाज आपके कमरे से बाहर जाने न पाए। याद रखें, ये मुद्रा लगा कर ये मंत्र का japp करना है और इसमें किसी माला की आवश्यकता नहीं होती। याद रखें, ये मुद्रा लगाकर आपको 20 मिनट तक ये मंत्र का japp करना है। उसके बाद किसी को फल या भोजन आपको दान कर देना है। ये करें। और जिनकी उम्र पैंतीस साल के ऊपर है वो 20 मिनट तक मंत्र का japp करें। पैंतीस साल के नीचे वाले 15-20 मिनट एक्स्ट्रा japp कर लें बस। इसके बाद किसी को फल या भोजन दान कर दें। और अगर आप दान उस समय नहीं कर सकते तो संकल्प कर लो कि मैं दूसरे दिन फल या भोजन दान कर दूंगा। उसके बाद जो हल्दी का टुकड़ा है, किसी भी भोजपत्र पर, भोजपत्र की बात करते हैं तो ये देख लीजिए, इस तरीके का भोजपत्र होता है। ये देख लीजिए, ये एक पेड़ की छाल होती है, बहुत सेंसिटिव होता है। हमारे जो शास्त्र हैं वो भोजपत्र पर लिखे जाते हैं, जिसकी वजह से हजारों साल बाद भी खराब नहीं होता। लेकिन अगर आपको भोजपत्र न मिले तो कोई भी सामान्य कागज आप ले लें, उसमें आपको हल्दी से।
हल्दी से आपको लिखना है। हल्दी से लिखने का मतलब है कि जो आपने हल्दी का टुकड़ा लिया है उसको आप पीस लें, उसका पाउडर बना लें। उसके बाद जब ज़रूरत हो तो थोड़ा सा पाउडर एक कटोरी में निकाल कर थोड़ा सा पानी डालकर उसकी स्याही बना लें और अगरबत्ती की कलम से भोजपत्र पर आपको लिखना है। और आप क्या लिखेंगे? आप यही मंत्र लिखेंगे और वो मंत्र है ओम गम ग्लौम वौसट, ओम गम ग्लौम वौसट, ओम गम ग्लौम वौसट, ओम गम ग्लौम वौसट। ये मंत्र पढ़ते भी जाइए, ओम गम ग्लौम वौसट, और आप लिखते भी जाइए, ओम गम ग्लौम वौसट पढ़ते जाइए और लिखते जाइए। कहने का मतलब है इस तरीके से। तो वो आप चाहे भोजपत्र पर लिखें या सामान्य कागज पर लिखें, हल्दी के पाउडर से उसको थोड़ा पानी डालकर उसकी स्याही बना लो, उससे लिखना है। आप माचिस की लकड़ी से या अगरबत्ती की लकड़ी से आप लिख सकते हैं। कनेर की कलम हो तो सबसे अच्छा है, लेकिन ये लकड़ी से आप लिख सकते हैं। ये लिखने के बाद फिर इसको आप लैमिनेट करा लो, इसको आप लैमिनेट करा लो, इसको लिख के या उस कागज को लैमिनेट करा लो और अपने पूजा घर में रखो। जब भी किसी खास काम के लिए आप जा रहे हो, किसी भी खास काम के लिए जा रहे हो, वो यंत्र के सामने आप ग्यारह बार मंत्र का जाप करो और जाओ। आप शादी में लड़के वाले को देखने जा रहे हैं, लड़की वाले को देखने जा रहे हैं, उस यंत्र के सामने ग्यारह बार मंत्र का जाप करो और जाओ। कुछ लोग तो यंत्र को अपने पास रख कर ही जाते हैं, ऐसा भी चल जाता है। कोई भी शुभ काम के लिए जा रहे हैं तो उस यंत्र को अपने पास रख कर जाओ या उस यंत्र के सामने ग्यारह बार मंत्र का जाप करो और जाओ, ऐसा भी कर सकते हैं। तो कोई भी काम के लिए पहले उस यंत्र के सामने ग्यारह बार मंत्र का जाप करो और फिर जाओ, तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके काम होने की जो संभावना है ये बढ़ती जा रही है, उसका सक्सेस रेट है वो बढ़ता जा रहा है, ऐसा आपको महसूस होगा। हल्दी वैसे भी शुभ कार्य में हल्दी का उपयोग किया जाता है। तो कहने का मतलब हल्दी से जितने भी प्रकार के मंगल कार्य होते हैं उनमें सफलता मिलती है। और यही कारण है आपने देखा होगा शादी ब्याह के समय कागज पर निमंत्रण पत्र पर हल्दी लगाई जाती है, तो ये शुभ माना जाता है, मंगल कारक माना जाता है। तो ये उपाय आप करें। ये उपाय किसी भी बुधवार को सूर्यास्त के बाद ये उपाय करते हैं, ये मंत्र का प्रयोग करते हैं। और उसके बाद कभी भी किसी भी काम के लिए किसी भी समय जाना है तो किसी भी यंत्र की पूजा करो, ग्यारह बार मंत्र का जाप करो और जाओ, तो आप देखेंगे इसमें बेहिसाब आपको लाभ मिलता है। तो ऐसा करके आप फायदा उठाइए, आपको फायदा मिलता है तो लोगों की मदद करें। धन्यवाद।